तो कैसे आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप गलती से अपने फोन से फोटो या वीडियो को डिलीट कर दिये हैं तो कैसे आप उसको रीकवर कर सकते हैं यानि वापस ला सकते हैं अपने गैलेरी में तो वड़े को इन तक जरूर देखना, सबसे पहले मैं आपको इस टेप बताता हूँ, कैसे आप उसको रिकवर कर सकती हो, बाकी बाते जो है मैं आपसे बाद में करूँगा, अपको सबसे पहले करना किया है, आपको जाना है अपनी फोन के प्ले श्टोर एप्लिकेशन में, प्ले श्टोर में आने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है, उसके बाद यहां पर आपको ऐसे आके सर्च करना है, डिलेट फोटो डाटा रिकवरी जैसे के मैंने सर्च किया है, उसके बाद आपको यहां सर्च के बटन पर क्लिक कर देना है, यहां पर जो दो नमबर में आप application देख रहे हो यह वाल application आपको इसको install करना है इसका logo आप लोग देख लिजिए यह वाला है आपको इसको install कर लेना है तो app जो है अभी install हो चुका है अभी हम सीधा इसको open करते हैं उसके बाद यहां आप gate start पर click करेंगे यहां पर showing ads दिखा रहा है यहां यहां पर कुछ ads आएंगे application जो है free है तो इस वज़े से आपको बहुत सारे ads देखने पर सकते हैं यहां पर आप लोग देखेंगे तो start scanning लिखा हुआ है आपको इसके उपर click कर देना है और उसके बाद यहां पर यह permission मांग रहा है तो हम इसको allow कर देंगे अभी scan होना start हो गया तो अभी आ यहां पर जहें हम कुछ videos को आपको recover करके दिखाएंगे तो वीडियो के उपर click करेंगे और उसके बाद यहां close कर देंगे और आप लोग देख सकते हो कि यह सब जो है videos जो के मेरे phone से delete हो चुके हैं वो सब videos जो है यहां पर आ चुकी है और उसके बाद यहां से अगर हम कोई एक video choice कर लेते हैं इसके उपर click करके restore all पर click कर देंगे और उसके कुछ दिर बाद ही अकर आप gallery में जाके देखोगे तो आपका जो video है वो save हो चुका है तो क्या बाते हैं जो कि मैं आपको बताना चाहता था तो वो यह है कि यह सब application जो है properly काम नहीं कर पाता है चाहिए आप कोई भी application try कर लो कोई भी website try कर लो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि कोई अगर हम paid application को install करके उसको pay करके use करें तो क्या ऐसा possible है तब भी ऐसा नहीं होता है जब आप किसी application के लिए pay करते हैं तो स्रीफ वहां पर ऐसा होता है कि जो ads आपको बहुत ही ज्यादा देखने को मिलता है वहां पर वह जो है ad free हो जाता है ads आपको देखने को नहीं मिलता है बाकी application जो है same work करता है तो यह इसका एक reality है जो कि शायद कि आपको किसी नहीं बताया होगा कि यह application प्रोपर काम नहीं करता है अगर आप कोई भी वी वीडियो या photos को recover करना चाहते हो तो आप जो है अलग-अलग 2-3 application को try कर सकते हो तो मैं यहाँ पर आपको कुछ best application suggest करूंगा आप इन message लिके करके install करेंगे और सब में ढूंडेंगे कहीं कहीं पर आप डूंड रहे हो या जो photo आप डूंड रहे हो वह आपको वापस मिल जाए तो उम्मीद है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा helpful रहा होगा वीडियो आपके लिए थोड़ा भी helpful रहा हो प्लीज इस वीडियो को like जरूर कीजेगा और ऐसे helpful वीडियो के लिए हमारी